हलो बीचिया माई लवर्स कैसे हो आप सब मैं स्टिबिन दार्स पर्स के लास जगकास तो गैस हमसा ऐसे ही रहो और खुश रहो तो गैस आज हमारे यहाँ पर एम 14 रोयल पास का वीक 3 ओपन हो चुका है तो उसके अंदर जितने भी मिशन है वन बाई वन में आपको सारे एक्स्प्लेंट करोंगे आप लोग वीडियो का लास तक देखेगा बिल्कुल पर स्क्रिप मत करेगा तो यहाँ पर आर्पी के अंदर आप लोग देख सकते हो लिखने को मिलेगा एलाइट फिनिस जिक्स एनेमी इन जिंगल मैच इन क्लासीक मोर तो गैस क्लासीक मोर में आप लोगों को यहाँ पर एक ही सिंगल मैच की अंदर छे एनेमी मारने है और इसके आपको 100 आरपी पॉइंट मिलने वाला है बट इसके आगे लिखा है में देर सारे मैं पर आप लोग कोई सा भी लगाके खेल सकते हो बट ज्यादय तर मैं आपको सर्ज़ेस्ट करूँ में आफ़ टर्मैट लगाके खेलना और डूओ और सकॉड में मिशन करना ताकि ज्यादा तर आपको बोट देखने को मिल जाए है अब गाइज इस गेम के अं पर complete हो जाएगा उसके बाद चलिए हम लोग बात करते हैं next mission की जिसके अंदर लिखा है land on any rooftop in hospital इरेंगल two times in classic more तो guys classic more में आप लोगों को यहाँ पर जो इरेंगल map है उसमें hospital नाम की location पर किसी भी building के छट पर दो बार land करना है और इसके आपको 100 IP point मिलेगे और इसके अंदर भी same elite लिखा है तो इस mission को भी आप लोग यहाँ पर करोगे तो आपका mission complete तो हो जाएगा बट collect भी होगा जब आप लोगों ने royal pass purchase करी होगी तो इसके लिए भी same आप लोग यहाँ पर map की अंदर rank में आपको first number पर इरेंगल देखने को मिलता है तो उसको लगाओ या फिर unrank की अंदर भी first number पर जो इरेंगल है उसको लगा के आप लोग खेलना क्योंकि इरेंगल के अंदर ही hospital है तो यहाँ पर map की अंदर guys आप लोग देख सकते हो left side में उपर उपर आप लोगों को यहाँ पर जोजोपुल के नीचे hospital की building देखने को मिल जाएगी तो सिर्फ एक ही यहाँ पर बड़ी सी building है तो बहुत ही careful है आप लोगों को इस building के छट पर दो बार दो game के अंदर land कर लेना है ठीक है उसके बाद शली हम लोग बात करते है next mission की जिसके अंदर लिखा है repeatable week 3 only span 100 minute in matches तो guys यहाँ पर क्या होगा कि every 100 minute span करने पर आपको 75 rp point मिलेगे और इसके आगे repeatable लिखा है तो repeatable का मतलब यह है कि इस mission को आप लोग repeat कर सकते हो बार बार कितने बार तो total 6 बार 6 बार आप लोगों को यहाँ पर 100 minute span करनी है जिससे 75 75 करके आपको 450 rp point तक मिल जाएगे और यह week 3 जब official open होगा ना तभी आप लोग इस mission को कर पाओगे इसके लिए आप लोग यहाँ पर map में rank में कोई सा भी लगाओ on rank में भी कोई सा लगाओ arena लगाओ others लगाओ कोई सा भी map लगा के खेल सकते हैं उसके अंदर जैसे जैसे आ आप लोगों को यहाँ पर map में सामी नाकम के लोकेशन पर जाके एसल राइफल से 14 मारने हैं और इसके आपको 150 rp point मिलने वाले हैं तो इसके लिए आप लोग क्या गरों कि यहाँ पर map में rank में आपको सा लगाओ देखने को मिलता है उसको लगा के खेलो या फिर आप लोग यहाँ पर जो अन्रेंक है उसमें भी जो रेंडम मेप है ना उसके अंदर सेन होक सिलेक करके गेम को स्टार्ट कर सकते हो अब यहाँ पर map के अंदर में आपको location बताओ तो left side में एकदम नीचे नीचे आपको सामी location देखने को मिलेगा तो बहुत बड़ा सा location है कही पे भी जाके आप लोग यहाँ पर जोदा इनेमी SL ट्राइफल से मार सकते हो अब मैं आप लोगों को SL ट्राइफल बता दू तो inventory के अंदर आप लोग देखोगे तो gun के option में AR के अंदर आप लोगों को यहाँ पर first number पर EKM मिल जाएगी second number पर M16 A4 है स्कारल को आप लोग सेन होक मे जाएगी और यह ग्रोजा और जो ओग है वह आपको ड्रॉप में मिलेगी QBZ exclusive weapon है सेन होक का तो इसको आप लोग ट्राइगर सकते हो M762 और M47 इसमें से किसी भी गन से आप लोग यहाँ पर जो location मेंने बताया वहाँ पर जाके 14 एनेमी मार सकते हो उसके बाद चले हम लोग बात करते हैं next mission की जो कि हमारा पांचवे नंबर का mission है इसके अंदर गाईज यहाँ पर लिखा है friend bonus फिनिस फोर एनेमी विद शॉटगन इन इरेंगर इन क्लासिक मोर तो गाईज क्लासिक मोर में आप लोगों को यहाँ पर जो इरेंगर मैप है उसमें शॉटगन से शॉट 25 आर्पी पॉइंट मिलेगे बट इसके आगे लिखा है friend bonus तो इसका मतलब यह है कि इस mission को अगर आप लोग गुरूएल पास वाले friend के साथ करोगे तो आपको 30 आर्पी पॉइंट एक्स्ट्रा मिलेगे तो इसके लिए आप लोग क्या कर सकते हो कि यहाँ पर मैप में रैंक नमबर पर S686 है सेकेंड नमबर पर S897 है थर्ड नमबर पर S12 के है और फूर्थ नमबर पर DBS है तो श्यार में से किसी भी गंद से आप लोग यहाँ पर इरंगल मैप में जाके एने में मार सकते हो उसके बाद चली हम लोग बात करते हैं next mission की जो कि हम लोगों का छठे नम मिलने वाले हैं इसके आगे लिखाए टीम बूस्ट तो इसका मतलब यह है कि इस mission को आप लोग सोलो में करोगे ना तो सोलो में तो आपका mission हो जाएगा बट अगर इस mission को आप लोग डूओ या squad के अंदर करते हो तो इसके benefit है benefit कुछ इस तरीके से है कि आपका जो teammate होगा न मैप में आप लोग rank और unrank में कोई सा भी लगाओ drop तो सारे मैप में आते हैं बस ज्यादा तर आप लोग after map लगा के खेल सकते हो अब यहाँ पर आप लोग देखो after में छोटा सा map है तो drop भी आपको आराम से देख जाता है तो drop को आपको जल्दी से open कर लेना है और guys drop open करने हो इरेंगल या किसी भी map में तो flare gun चला के भी जो drop आता है उसको भी आप लोग open कर सकते हो उसके बाद चले हम लोग next mission के बाद करते हैं जो कि हम लोगों का साथवे नंबर का mission है इसके अंदर लिखा है finish 8 enemy with mossin nagon sniper rifle in classic more तो guys classic more में आप लोगों को mossin nagon sniper rifle से 8 enemy मारने है और इ इसके लिए आप लोग क्या गरों कि यहाँ पर map में सिर्फ और सिर्फ आप लोग rank या फिर अंदर इरेंगल लगा के खेलना क्योंकि mossin nagon ज्यादे तर इरेंगल में ही मिलती है ठीक है तो अंदर इरेंगल लगाने के बाद मैं आप लोगों को mossin nagon sniper rifle दिखा दू तो mossin nagon मिल जाएगी यह वाली गन को आप लोग अच्छे से देख सकते हो car 98 jc है तो इसी गन से आप लोगों को यहाँ पर 8 enemy मारने है ठीक है उसके बाद चले हम लोग next mission की बात करते हैं जो कि हम लोगों का यहाँ पे pick up scaral in 15 matches in classic more तो आप लोगों को classic more में 15 match के अंदर scaral pick up कर देनी है और इसके आपको 75 points मिलने वाले है तो गाइस इस mission का वीडियो में ने one minute Monica channel पर explain कर दिया है अगर आप लोगों को full video देखना हो तो चैनल का link description में मिल जाएगा आप लोग जाके check out कर लेना इसके लिए आप लोग यहाँ पर map में rank unrank में कोई सा भी map लगा सकते हो सिर तो AR की अंदर आप लोग देखो third number पे scaral है तो इसी scaral को आपको सिर्फ एक बार pick up करना है फिर भल आप लोग backpack से निकाल दो तो भी यहाँ पे चलेगा उसके बाद चले हम लोग next mission की बात करते हैं जो कि guys हम लोगों का 9 number का mission है इसके अंदर लिखा है travel more than 35 meter while operating a specific vehicle monster truck in classic more तो अप लोग rank की अंदर लिविक लगा के खेल सकते हो या फिर unrank की अंदर अप लोग लिविक और aftar math दोनों में से कोई सावी लगा के खेल सकते हो monster truck आपको सिर्फ और सिर्फ लिविक और aftarm math में ही मिलती है तो guys यहाँ पर आप लोग देखो यही monster truck है जिसके अंदर आप को ट्राविल करना है अप्रेटिंग विहिकल का मतलब है कि आपको ड्राइव करना पड़ेगा ठीक है आप लोग गेट इन करके बैठोगे तो आपका है और इसके आपको 75 आर्पी पॉइंट मिलने वाले है तो इसके लिए आप लोग क्या गरों कि यहां पर मैप में आप लोगों को रैंक अन्रैंक में कोई सा भी मैप लगा देना है ज्यादे तर आफ्तर मैट इरेंगल और लिविक लगा के खेलना क्योंकि इसके अंदर आपक जो स्नाइपर और एर का है उसको आप लोग शॉप से परचेस कर सकते हो सिर्फ और सिर्फ पांच-पांच कोईन से ही यहां पर आते है ठीक है तो गाइस यहां पर ग्लिश ऐसा है कि एक गेम के अंदर अगर आप लोग तीनों टाइप की अलग-अलग उठाते हो तो आपकी ऑरीणा में UMP 45 से 100 एने मी मारने है और गैस जो लास्ट वाला मिशन है वो भी सेम ही है कि आप लोगों को एरीणा में UZ से 100 एने में मारने है तो दो मिशन है सिर्फ इसमें गन अलग-लग कर दे गई है तो दोनों मिशन के लिए आप लोग क्या कर सकते हो कि यहां पर मैप मे earn rank की अंदर आप लोगों को यहाँ पे arena देखने को मिलता है तो arena में आप लोग कोई सा भी लगा के खेलो first of all आप लोग UMP की बात करें तो जो loadout का feature है उसमें से चार में से किसी भी layer पे click करके आप लोगों को यहाँ पे SMG वाले निशान में देखो यहाँ पे first number पे UMP मिल जाएगी तो इसके देर सारे attachment भी है जो भी आप लोग इसके अंदर चलाते हो वो सबको यहाँ पे attach करो और last में फिर UMP को equip कर देना अब जैसे ही आप लोग UMP को equip करो तो ज्यादा तर हो सके तो domination लगा के खेलना क्योंकि domination के अंदर धेर सारे kill हो जाते है और second mission जो UZ है उसके अंदर भी same आप लोग चीज़ कर सकते हो कि loadout के अंदर आप लोग यहाँ पे gun के अंदर जो SMG है उसके अंदर से UZ को equip कर दो जो भी attachment आप लगाना चाहते हो लगा दो last में UZ को equip कर दो और ज्यादा हो सके तो domination लगा के खेलो क्योंकि इसके अंदर आपके ज्यादा तर kill हो जाते है तो इसी तरीके से आप लोगों को 12 missions को complete करना है आप लोगों के कितनी आरपी हो चुकी है मुझे comment करके जरूर बताना यह वाला वीडियो अगर आप लोगों के लिए थोड़ा भी helpful हो तो वीडियो को like share जरूर से कर देना चैनल पे नहीं हो तो चैनल को subscribe कर देना मैं मिलती हूँ आप लोगों से next वीडियो में तब तक के लिए ओके bye and thank you for watching